हेलो दोस्तों वेलकम बैक टो माई यूटुब चैनल और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे और समझेंगे एनिमल्स के नाम यानि की जानवरों के नाम इंग्लिश में तो आएए चलते हैं तो आएए चलते हैं पहले वर्ड की तरफ और पहला वर्ड है बाग जिसे इंग्लिश में कहते हैं टाइगर चले चलते हैं दूसरे वर्ड की तरफ और दूसरा वर्ड है शेर जिसे इंग्लिश में कहते हैं लायन चले चलते हैं तीसरे वर्ड की तरफ और तीसरे वर्ड है जंगली कुत्ता जिसे इंगलिश में कहते है wild dogs चले चलते हैं चौथे वर्ड की तरफ और चौथे वर्ड है उद बिलाव जिसे इंगलिश में कहते है otter आइए जानते है लोमडी को इंग्लिश में क्या कहते है तो इसे कहते है फॉक्स आए चलते है चटे शब्द की तरफ जो है भेडिया और जिसे इंग्लिश में कहते है वुल्फ आए चलते है साथवे वर्ड की तरफ जो है नेवला जिसे इंग्लिश में कहते है मैंगूस चलिए देखते हैं मगरमच को क्या कहते है इंग्लिश में तो इसे कहते है crocodile नौवा शब्द है छचुंदर जिसे इंग्लिश में कहते है mole दसवा सब्द है CR जिसे इंग्लिश में कहते है jackal जैकल इग्यार वा सब्द है sewer जिसे इंग्लिश में कहेंगे pig आए चलते है बारवे शब्द की तरफ जो है भेड जिसे इंग्लिश में कहते है sheep दोस्तों आए जानते है sand को इंग्लिश में क्या कहते है तो इसे कहते है bull आए जानते है bell को इंग्लिश में क्या कहते है और इसे कहते है ox चलिए जानते है बकरी को इंगलिश में क्या कहते है और इसे कहते है गोट यह जानते है खरगोश को इंगलिश में क्या कहते है और इसे कहते है रैबिट चले दोस्तों जानते है गाय को इंगलिश में क्या कहते है और इसे कहते है कव चले दोस्तों जानते है हाती को इंगलिश में क्या कहते है और इसे कहते है एलीफैंट चले दोस्तों बढ़ते हैं दूसरे वर्ड की तरफ जो है उंट जिसे इंगलिश में कहते है कैमल चले दोस्तों आज के लिए बस इतना ही और आज का सवाल है इस चित्र में दिखाए गई जानवर का नाम आपको कमेंट में लिखना है थैंक यू फॉर वाचिंग दा वीडियो एंड हाँ जो इस चैनल पर नए है प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में